जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि यह जो चार्ट पैटन बन रहा है वह आपको मैंने बताने बोला था एक्चली इस चार्ट पैटन का नाम है रिवर्स हेड और शोल्डर कटता है तो जितना उसका नेक है नीचे में उतना मार्केट उपर जा सकता है तो 22,940 का टागेट आ रहा है इन कमिंग डेस जैसे ही मार्केट ओपेन हुआ मार्केट ओपेन इकोल्स टू हाई बनाया है जिसका मतलब होता है हमें उसको शॉट करना है लेकिन स्टॉप लॉस जो होगा ओपेन इकोल्स टू हाई वाला कैंडल ही होगा तो मार्केट जब 20 और 50 मूविंग एवरेज के उपर निकलने लग जाए तब आपको बाइंग का ट्रेड लेना था आज एक्चुली पूरा मार्केट न्यूस ड्रिवन था तो जैसे जैसे पॉलिटिकल स्टैबलिस्मेंट हो रही थी मार्केट में कि चंद्रबाबु नाइडू बोल दिये हैं कि NDA में ही वो रहेंगे और एक गवर्मेंट फॉर्म होगी उनके और इसे मार्केट शूट करने लगा जैसे जैसे यह न्यूस फ्लो आ रहे थे मार्केट शूट करता था अब आपको यह भी चीज़ यहाद रखना है मार्केट यह जो पॉलिटिकल अलाइन्स है इसमें बहुमत किसी को भी नहीं है तो कोई भी पार्टी कभी भी अपना सपोर् पल है मार्केट जब 22,000 660 के ऊपर निकलने लग जाए तब आप बुलिश ट्रेड लीजएगा और 22,800 22,700 के लिए आप ट्रेड ले सकते हो और मार्केट अगर गैप भी खोल दे तो आप सपोर्ट का वेट किज़े मार्केट में बैंक निफ्टी सेम चीज बैंक निफ्टी यह चीज़ आप अपने से भी जब मैनुवली ड्रॉ करोगे तब आपको यह चीज़ समझना आएगा कि हाँ इसका इंपोर्टेंस बहुत है मार्केट में अब यहां हम इसको लगा देते हैं तो आप अगर ठीक से देखोगे तो फॉर्स टार्गेट जो आ रहा है मार्केट में वो 49,450 का आ रहा है और मार्केट 49,450 से ही गूमा है तो अगर कल के लिए लेवल है तो 49,450 के उपर मार्केट निकलने लग जाए तब ही हम बुलिश ट् और 20 और 50 moving average के नीचे चालने लग जाए तब हम बुलिश ट्रेड लेगे अगर कोई long positional trade लेना चाहता है तो 47,760 के नीचे निकले तो बुलिश ट्रेड और 49,500 के उपर निकले तो बुलिश ट्रेड तो मार्केट वापिस हो सकता है 50,000 को टच करें सपत ग्रहन समारों के प तो अपन देखते हैं कि एक्सपाइरी कहा हो सकती है अब अगर यहां पे अपन जाके देखते हैं range क्या बन रहा है कहीं भी आपको straddle नहीं देख रहा है लेकिन एक call writing degree 23,000 straddle अगर जो बना भी है 22,500 है बना लेकिन बहुत कम volumes है दोनों तरफ हो सकता है कि call writer और put writer दोनों नहीं ज्यादा call writing, put writing नहीं करें क्योंकि market बहुत volatile है और विक्स बाड़ा हुआ मार्केट में आप nifty का PCR देखो तो 0.61 है और max pin जो आ रहा है कल के लिए 22,450 का आ रहा है उसी तरीके से अगर bank nifty को देखते है अपक bank nifty में अगर open interest आप देखोगे जो बना हुआ है सबसे ज्यादा straddle writing है 49,000 में और सबसे ज्यादा call writing है 50,000 तो अभी market में wix बढ़ा हुआ है इसके कारण आप देखोगे PCR 0.75 है bank nifty का और इसके लिए max pin है 49,000 यह तो अगले expiry के लिए बात वरी those stocks जो आप nifty और bank nifty को जब play करते है तो इसको watch out करना चाहिए bank nifty के लिए sdfc और nifty के लिए reliance 1500 के पास है मैंने आपको sdfc buy करने के लिए बोला था यह 1600 तक वापिस जा सकता है तो आप एक अच्छा-खासा swing play रपा हो गया आप है ठीक है और अगर आप reliance में play करें तो 28,000 2800 के पास आपको इसको buy करना चाहिए और पहला target 2900 का रखना आपको और फिर दूसरा target 3000 का तो यह भी एक swing और positional play हो जाएगा अपके लिए अब SBI और ICAC bank, ICAC bank अच्छा-खासा buying rate पर आ गया तकल तो अगर आप आज भी उठके buying के होंगे कल के low से तो भी आपको एक अच्छा-खासा देदेगा लेकिन यह swing target इसका जो है 1160 का आएगा future में SBI या buy कर सकते हो government stock है यह तो government ही जब एक डूसरे से जुड़ के बन रही है तो यह थोड़ा pressure में रह सकता है और जितने भी government stock आपने लिए है उसको आपको analyze करना पड़ेगा किसका valuations कितना है उसके हिसाब से आपको उसको portfolio में रखना है कि नहीं रखना है वह आपको decide करना पड़ेगा आप अपने advisor से पूछिए कि मुझे अभी रखना चाहिए नहीं रखना चाहिए और फिर उसके बाद आप decisions लेजिए कल के लिए जो दो stocks आपन देख सकते हैं पहला है इमामी अगर इमामी आपका 700 के उपर निकलने लगे तब एक अच्छा खासा trade बनेगा इसम दोनों ही stock अच्छे मार्केट में एक अच्छा खासा bullishness आया है क्योंकि मार्केट को यह पता चलिया किसकी सरकार बनने वाली है सरकार उसी की बन रही है जो पहले 10 सल थे लेकिन अभी जो सरकार बनने वाली है वो थोड़ी रोक टोक से बनने वाली है इसलिए कल भी और आने वाले जब तक सपत नहीं लेते हैं मोधी जी तब तक के लिए मार्केट में आपको पॉलिटिकल हडल्स आते रहेंगे पॉलिटिक्स में क्या चल रहा है उसके वाज़े से मार्केट में जो इंपैक्ट हो रहा है उसको आपको वाच आउट करना पड़ेगा मतलब एक तरफ आपको पॉलिटिकल नियूज और एक तरफ चार्ट दोनों को खोल के देखना पड़ेगा आपको market में रहना है तो सिर्फ level से काम नहीं होगा आपको alert रहना होगा तभी market में आप अच्छी तरीके से पैसा कमा पाओके तो economics यही होती है कि क्या politically क्या हो रहा है economically क्या हो रहा है मेरे surrounding में क्या हो रहा है within the countries outside the countries क्या हो रहा है dollar का क्या impact हो सकता है oil का impact कौन से stocks में हो सकता है तो यह सब चीज आपको जानना पड़ेगा तब ही आप एक अच्छे खासे investor और trader बन पाएंगे आप बताएए हम आपको हमारी videos कैसी लग रही है और जो दो stock हम लोग दे रहे हैं आपको आपको help कर रहा है कि नहीं आप एक बड़ प्ले करके रहे कि दोने stock को आपको नहीं भी तो 10 से 5 रुपए आप easily कमाल होगे इसमें खाली levels को ध्यान रखे और कोई मौका छूट जाता है तो उसको जाने देजिए मार्केट कभी बंद नहीं होगा मार्केट रोज कोने वाल आपको अपना capital सेफ करके रखना है और आप हमें बताइए आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है लेवल्स नोट डाउन कीजिए उसके हिसाब से प्लेट कीजिए अपने दोस्तों को शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और हम लोग को इसी से मोटिवेशन मिलेगा और आप आगे हम लोग से कौन सा स्टॉक की वीडियो रिपोर्ट चाहते हो प्लीज कमेंट स्ट्सक्राइब कर से प्लीज कर प्लीज कर से क।टल